आईए नमस्कार पड़ाम मैं राजा रनवीजय भुझपुरी लाइट क्लासिज में आप सबुक कफिर से स्वागत करते हैं और हमने जितना भी वीडियो डाला है अभी बजा बजा करके काफी सारा सौंग का भुझपुरी का बहुत सारा सौंग को में बजाया है और आप लो लोगे सबसे ज़्यादा कॉमेंट किया कि सुवर नोटेशन दीजिए सिर्टे इन पलेज लेकिन हमारे तरफ से यह काना एक कि सिर्ण रॉंग नोटेशन गलत है ठीक जा नोटेशन से आप एक सॉंग को एक सकेल से ठीक आप जो नोटेशन आपको दे-दे देंग उससे जाना रहेगा तो फिर दिक्कत हो जाए तो इसे अच्छा है कि क्यों नहीं थोड़ा सा लेट से ही हम सारे गानों का भीना notation के साथ बजाएं और यह सारा notation बनाना भी खुद सीख जाएं हर चीज समझ में आने लगेगा खुद तो इसके लिए सबसे पहले जो है कि अलंकार की जरूत होता है ठीक है तो हम चाहेंगे कि आप लोग सबसे पहले अलंकार का रियाज करें और शंगीत में टोटल बारा स्वर होते हैं जिसमें की 7 सुध स्वर होते हैं और 4 कोमल स्वर और एक तिन्वर स्वर तो सबसे पहले हर एक सौंग को बनाने के लिए इस 12 शुरू का नौलेज भी होना चाहिए तो आईए सबसे पहले हम आप लोगो को आज सी सार्फ यानि कि पहली काली पहली काली से आज हम आप लोग को सरगम करने के लिए बताएंगे दस अलंगकार हम देते हैं, पांच अलंगकार जो भी है, आप उसको नोट कीजिए, उसका प्रैक्टिस कीजिए, रियाज कीजिए, थोड़ा समय लगेगा, लेकिन इससे आपको जो है कि आपके कलाकारी में क आपकी खुब सुर्तियां आएगे, और इसी को आप बहुत अच्छे से समझ पाईए, तो आएए, मैं आप लोग को अलंगकार की ओर लेके चलते हैं, ठीक है, सबसे पहले तो हम आप लोग को एक बात और बता देते हैं कि 12 जो सुर हैं, वो कौन-कौन सा होते हैं, यहमारा हो गया, पहला सुर जो बोलते हैं, मुख सा, और इसके बाद वाले जो सुर है, इसको बोलते हैं सुद्ध रे, ठीक है, सा के बाद रे, और यह गा, मा, पा, धा, नी, तो यह जो हमारा, एक सब तक हो गया, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, लेकिन कहने का म है, एक ही सब तक में बारा स्वर होते हैं, तो जो बारा स्वर है, यह होगे हमारा साथ सुद्ध स्वर, उसके बाद कोमल स्वर होते हैं, जो कोमल स्वर बोलते हैं, सुद्ध स्वर के जश्ट पिछले स्वर को कोमल स्वर काते हैं, लेकिन ध्यान यही रखना है कि कोमल स्व सुध्र heave तो यह होगा हमारा कोमल रे इसी तरह से सुध्र गालि मारा है जाउब जस् pressure follows आगा इसको बोलते हैं कोमल गाल उसी तरह से हमारा ट्रह आता है तो हमारा यह होगा है सुधिध lows जश्ट पीछ ज़ये है यानि ये सवर, इसको बोलेंगे कोमलध объяс उसी तरह से सुध नहीं हमारा ये हो गया, उसके जश्ट पिश्ल ये हो गया कोमल डहा अब ये हो गया हमारा साथ सुधस्वर, चार कोमलष और उसके बाद एक बचता है तीवरज अश्क एक तीब्र स्वर जो होते हैं मौ होते हैं मौ हमारा ये है ये हो गया सुध स्वर सुध मौ लेकिन इसका जो परिचा है सुध स्वर के जस्ट बाद वाले स्वर यानि इसके जस्ट बाद ये सूर है इसको बोलेंगे तीब्र स्वर ठीक है लेकिन तीब्र स्वर एक ही होता वो इतना ध्यान रखेंगे, अब टोटल को हमने काउंटिंग करते हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, यह हमारा टोटल बारा सोर होगा, ठीक है, तो सभी अस्केल से, और सभी थाठ से हमको अलंगार सबसे पहले करना पड़ेगा, तो आइए आज में आप लोग को इस अस्केल से, आपको सबसे पहले जो है कि सभी सुधुस्वर में, यानि बिलावल्थ हाठ में आपको अलंगार करने के लिए बताते हैं, इसी तरह से, इसी को हम डवल करते हैं, ठीक है, इसके बाद इसी को हम तीन वर करें, सा-सा-सा-रे-रे-रे-गा-गा-मा-मा-मा-मा-पा-पा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा-धा इसी तरीका से फिर चार वार करेंगे, ठीका? इसके बाद जो हमालांकार करेंगे, अब करेंगे क्या? ठीक है? तो फिराज के लिए आप लोग के लिए इतना ही अलंकार, सी सार्प से यानि ये स्केल, पहली काली, तो आप लोग इतना प्रैक्टिश कीजिए, उसके बाद इससे आगे, और जो भी आप लोग चाहते हैं कि इससे आगे मुझे बताऊं, तो कोमेंट करें, इसके आगे मैं फ किल मर जी, आप कहीं से बया सकते हैं, कोई भी घाना को, ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरे वीडियो के ऐसे ही हमेशा, लाइक कोमेंट करते रहें, और आप लोग के लिए मैं मेहनत देना करूँ,